आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप करेंगे सम वृत्ती प्रानयाम का अभ्यास इंग्लिश में इसको कहते हैं इक्वल रेशियो ब्रीधिंग इसको मैं step by step आपको समझाऊंगी तो जो complete beginner है वो भी इसका अभ्यास बड़ी आसानी से कर लेते है अगर चैनल में नए आये हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दिजेगा और अगर अल्रेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया नमस्कार दोस्तों मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल योगा विद शहीदा में दोस्तों कैसे हैं आप सभी तो चलिए सबसे पहले आपको बताती हूँ कि आज आप जब सम्रित्ती प्रानयाम का अभ्यास सीखेंगे इस वीडियो को देखकर तो और जब आप करेंगे तो इससे आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे सबसे बड़ा फायदा तो यह होगा कि मन जो इदर उदर बहुत भटकता रहता है ना दिमाग में कुछ न कुछ उधेड़ बुन चलती रहती है ओवर थिंकिंग की समस्या वो आपकी कंट्रोल होगी तो चलिए इन अभ्यासों को शुरू करते हैं लेकिन आप सोच रहे होंगे कि शहीदा ने आज लाव तो बता दिये लेकिन सावधानिया नहीं बताई तो मैं आपको बता दूँ आज के अभ्यास के कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है इस अभ्यास को किसी भी उमर का व्यक्ति किसी भी जर्णर का व्यक्ति कर सकता है आपको कोई हेल्थ कंडिशन है फिर भी इसका अभ्यास बिना जिजग करें जैसे कब बहुत सारी कार्डिया कंडिशन या सर्जरी के दौरान अवउड करी जाती है या प्रेइगनसी के द दर थान अवऔड की जाती है तो कोई भी इसका अभ्यास दिन में किसी भी वक्त करें, इनफेक्ट सोने से पहले भी कर लेंगे ना, फिर भी बहुत अच्छी नीद को प्रमोट करेंगा, तो चलिए, जादा देर ना किये हुए, ये सारी प्रैक्टिस जल्दी जल्दी सीखते हैं और इनसे स्वास्त लाव पाते हैं, जब भी आप प् अज़ूर्ग ऐसे होंगे, जिनके घुटने में दर्ध है, तो अपने पैर को आराम से बकाइदा ऐसे खोल के चाहें, तो पीछे दीवार का सहारा लेके भी बैठ सकते हैं, और दोनों हातों को इस तरीके से घुटने के ऊपर रख लें, थम्ब को आपको इंडेक्स फिंग मैंने आपको सारी पॉसिबिलिटी बताई, या तो सोफे में आप आराम से बैठ जाईए, रिड की हड़ी स्पाइनल कॉर्ड सीधी है, चेहरे को आप पूरी तरीके से रिलाक्स छोड़ दें, निूट्रल छोड़ दें, किसी भी तरीके का भाव ना रखें, अब आपको ध इतनी सास लें आप, उतनी ही सास को नाक से छोड़ देना है, काउंटिंग के साथ यह अभ्यास कर रहे हैं, सास लें, और सास छोड़ दें, बहरी लंबी सास नाक से लें, वान, टू, ट्री, पूर, ली हुई सास को अब धीरे धीरे छोड़ने की कोशिश करें, जितने कंट्रोल के साथ सास को छोड़ सकते हैं, बहरे आराम से, वापस से सास लें, वान, टू, ट्री, फोर, अब सासो को छोड़ें, वान, टू, ट्री, फोर, पास ले लें, वान, टू, ट्री, फोर, अब सासो को धीरे धीरे छोड़ दें, तो इसमें मैं क्या कर रही हूँ, जितनी सास ली, उतनी सास छोड़ दी, कंधों को मैंने रिलाक्स रखा, अपनी रीड की हड़ी को मैंने रिलाक्स रखा, चेहरे को मैंने रिलाक्स रखा, मैंने ये तो नहीं किया ये नहीं किया न, आपको भी नहीं करना है समवृत्ति प्रानयाम का अभ्यास तो इसमें हम करेंगे पूरक यानि सासों को लेना कुम्भक, आंतर कुम्भक यानि सासों को लेने के बाद अंदर रोक के रखना फिर उसके बाद रोकी हुई सास को छोड़ना यानि रेचक और फिर उसके बाद सास छोड़ने के बाद सासों को बाहर रोक के रखना यानि बहिर कुम्भक यानि चार इसमें अभ्यास होंगे तो सास लिया, अंदर रोक लिया, छोड़ा और फिर बाहर रोक लिया तो इस तरीके से एक box हो गया और इन सारी practices में हम breathing पर proper ध्यान रखेंगे कब सास ले रहे है, कब सास रोक रहे है, कब सास छोड़ रहे है और कब सासों को बाहर रोका इससे हमारे मन को वक्त मिलेगा ही नहीं कि वो कहीं भटक जाए तो अब जब हम अभ्यास करेंगे कमरगरदन को सीधी रखे हुए, चहरे पर वही relaxing smile रखते हुए पूरे कंधों को ढीला छोड़ दे, लटकने दे अपने अंगूठे को अंगूठे के बगल वाली उंगली के साथ जोड़ दे अपने ध्यान को अपनी नासिका के द्वार पर लेके आए नाक से सास ले ली हुई सास को अंदर रोक ले अंदर रोकी हुई सास को नाक से धीरे धीरे छोड़े जब सासों को बाहर छोड़ दिया है तो बाहर रोक की रखें तो ये हुआ एक चकर इसी तरीके के कम से कम आपको पाच चकर, साथ चकर, नौ चकर इस तरीके से जितने आपके पास टाइम हो क्योंकि मैंने शुरू में ही बताया इन सारी प्रैक्टिस के कोई भी लिमिटेशन्स नहीं है चले साथ में करते हैं सास लीजिए लीख हुई सास को रोक लीजिए अंदर फिर उसके बाद धीरे धीरे सासों को नाक से छोड़िए और जब आप सासों को बाहर छोड़ दें तो बाहर रोक के रखिए सास लीजिए सासों को अंदर रोकिए धीरे धीरे रोकी हुई सास को नाक से बाहर छोड़े बाहर छोड़ने के बाद सासों को बाहर रोक के रखिए अब आखों को बंद करके मैं सारा अभ्यास आपके साथ करूँगी आप जहां कहीं भी अभी बैटे हूँ ये वीडियो देख रहे हो तो मेरे साथ साथ अभ्यास कीजिए आखे बंद कर ली कमर गर्दन सीधी गहरी लंबी सास नाक से ली रोक लिया नाक से सास को छोड़ दिया और बाहर रोक लिया गहरी सास नाक से ले ली हुई सास को रोके रोकी हुई सास को छोड़े और सासों को बाहर रोके रखे इन्हेल, 1,2,3,4, रेटें, 1,2,3,4, एक्सेल, 1,2,3,4, एं रेटें आूट, 1,2,3,4 अगें इन्हेल, 1,2,3,4, सासों को रोके ये तो मैंने आपको एक अभ्यास आज करके बताया अगर आप इस तरीके की और भी अभ्यास सीखना चाहते अलग-अलग तरीके के प्राणाया, मेडिटेशन, ध्यान कैसे करते है deep relaxation में आपको कराऊंगी तो आप सभी join कर सकते हैं मेरे द्वारा संचालित की जाने वाली online yoga classes इन online yoga classes को यकीन मानिए कोई भी join कर सकता है क्योंकि मेरे सिखाने की जो टेकनीक है वो इस तरीके की है कि अगर आप beginner हैं तो भी join करें अगर already योग का भिहास कर रहे हैं तो अपनी practice को और depth से समझे और अगर आपकी health condition किसी भी तरीके की है जैसे कि diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure conceive नहीं कर पा रहे हैं PCOD, PCOS की समस्या है रात में नीद नहीं आती stress बहुत ज़ादा रहता है तनाव बहुत ज़ादा रहता है तो इन cases में भी ये classes highly beneficial है मेरे कई सारे जो students है उनको उनकी health condition से उभरने में बहुत मदद मिली है लेकिन किसी कारण से अगर आप इन classes को join नहीं कर पाते हैं Zoom के माधियन से तो आप मेरे द्वारा कुछ courses मैंने develop किये हैं जो कि Yoga for beginners, Pranayama और meditation इस तरीके के courses हैं और इनको मैंने बहुत carefully design किया है ताकि कोई भी इनसान जिसने पहले कभी भी योग का भ्यास नहीं किया वो भी step by step आसन, प्रानयाम, ध्यान इन वीडियो की मदद से अपने घर के comfort zone पे ही रह के कितनी भी बार कहीं भी कर ले, कहीं जाने की भी ज़रूरत नहीं है अगर आप इन courses और classes के बारे में और भी जानकारी चाहते हैं तो मैंने यहां पर अपनी website की detail शेयर की हुई है इस website पे visit करें आपको class और courses के बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी और अगर आप website नहीं जाना चाहते हैं तो यहां पर मैं एक WhatsApp नंबर शेयर कर रही हूँ बस आपको क्या करना है इस वीडियो को देखते देखते रोकिए और इस WhatsApp नंबर पर एक WhatsApp कर दीजे आपको class और courses के बारे में सारी जानकारी आपके मोबाइल पर भेज़ दी जाएगी ऐसा जब आप अभ्यास करने लगेंगे और जैसे जैसे आपके सांस के रोकने की ख्षमता बढ़ती जाएगी मन देखिएगा कुछी दिनों में आपके काबू में कैसे हो जाएगा फिर आप मन से अपने जो कुछ भी करवाना चाहते हैं वो सब करवा पाएंगे क्योंकि मन तब तक आपका बहुत अच्छा दास बन चुका होगा तो तयारी आज से ही शुरू कर दीजिए मन को अपना दास बनाने की और एक एक healthy life जीए जिसमें किसी भी तरीके का कोई भी बंधन ना हो कोई भी restriction ना हो क्योंकि हम बाकी पूरी दुनिया को समहाल सकते हैं लेकिन जब तक आप अपने मन को ना समहाल पाएं तो फिर जीवन व्यर्त है तो देखा आपने कितनी आसानी से मैंने आपको step by step या भ्यास सिखाया समझाया आशा करती हूँ हर एक चीज आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी लेकिन फिर भी कुछ ना समझ में आया हो बिना किसी जीजग के मुझे नीचे कमेंट करके बताईए या कि अगर आपकी इक्षा किसी topic पर वीडियो देखने की है तो उस topic को भी नीचे कमेंट करके बताईए कि future में आप किस topic पर वीडियो देखना पसंद करेंगे अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है ना तो जाने से पहले जरूर चैनल को subscribe कर लीजेगा और अगर कर दिया है तो आप सभी का शुक्रिया इस वीडियो को खुद तक सीमित बत रखिएगा क्योंकि ऐसी वीडियो बहुत कम आपको देखने के लिए मिलेंगी तो खुद भी अभ्यास कीजिए और इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों को भी जरूर forward कीजिएगा इस वीडियो को भी like कर दीजिएगा जाने से पहले और निरंतर योग का भ्यास कीजिए ताकि आपको स्वास्त लाव मिल सके अपना खयाल रखिए अगली वीडियो में बहुत जल्दी भी लूगी नमस्ते कर दोस्ते आपको स्वास्त कर दोस्ते आपको स्वास्त